छात्रो, आज हम जय प्रद्दोकी की और इसके प्रक्रमों को जानेंगे, क्या कोई शब्द जय प्रद्दोकी की को परिभाशित कर सकता है? हाँ सेर, सेर ये एक प्रद्दोकी की है, जिसको उप्योग उत्पादों को रूपांतरित करनें और मानत जीवन है तू, उन्हें उप्योगी बनाने के लिए किया जाता है बहुत अच्छे, वे प्राक्रम क्या हैं, जिने हम जय प्रद्दोकी की में शामिल करते हैं? सेर, इसमें क्रित्रिम डियने का निर्माण शामिल है, सही कहा, डियने का क्यार्थ है? सेर, डि आक्सी रिबोन यू क्लिक अमल, सही कहा, तो आव इस पार्ट में हम जय प्रद्दोकी की के सिध्धान्त और प्राक्रमों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंद में आप निमने करने में सक्षम हो जाएंगे जैव प्रद्दकी की के सिध्धान्तों का वड़न करना एक क्रित्रिम पुनर्योगच डियने अनू के निर्माण का वड़न करना पुनर्योगच DNA प्रद्योगी की के साधनों का वड़न करना DNA खंड के प्रतकरण एवं विलिगन की चर्चा करना क्लोनिंग संभाह का वड़न करना पुनर्योगच DNA प्रद्योगी की के प्रकरमों का वड़न करना जयव प्रद्योगी की के सिध्धांत जैप्रोध्दुकी की एक तकनीक है जिसमें उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जंतों में सुधार करने के लिए या विशिष्ट उप्योग हे दूँ सुख्ष्म जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप्योग किया जाता है। आधोनिक जैप्रोध्दुकी की के विकास में निम्न दो तकनीकों का योगदान है अनुवन्शिक इंजिनिरिंग, अनुवन्शिक पदार्थ की प्रकृति को बदलने की तकनीक और या अनुवन्शिक पदार्थ को अन्य पर पोशी जीवों में प्रवेश करा कर इसके समलक् में परिवर्थन करना। जयव प्रोध्दोगी की उत्पादों के निर्मान के लिए प्रोगाणूं रहित दशाओं में केवल वांचित सूख्ष्मों या कोशिकाओं की अधिक संक्या में वृध्धी और गुणन को सुगम बनानी की तकनीक। आनुवंशिक इंजिनिरिंग के सिध्धांतों का विकास। संकरन उत्पादों में सुधार के लिए पाधप्रजनन और जंदू प्रजनन में उप्योग की जाने वाली पारम परिक्विती है। इसमें प्राया वांचित जीन के साथ साथ अवांचित जीन का समावेश भी हो ज विजातिय डियने या क्रेत्रिम डियने से जुड़ा परपोशी डियने पुनर योगज डियने कहलाता है। बड़े डियने में अनिक मूल होते हैं और डियने प्रती कृतियन उन सभी मूलों पर शुरू होता है। प्लाजमिट अतिरिक्त गुन सूत्र डीने हैं जो एक जिवाणों से दूसरे जिवाणों तक जीन या डीने इस्थनांतरित कर सकते हैं वे साल मोनेला टाइफी मूरियम के प्लाजमिट से प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन को प्रती बंधन एंजाइंज दोरा काट कर अलग करते हैं प्रिथक जीन, डीने, लिगेज एंजाइंज दोरा प्लाजमिट से जुड़ा हुआ था ये पुनर योगज DNA पात्रे बनाता है जो प्रयोकशाला की दशाएं हैं। इस पुनर योगज DNA को सालमोनेला से काफी मिलते जुलते इशारी किया कोलाई जिवाणों में इस्थानांत रित किया जाता है। जीव के अनवंशिक रूपांतर में निम्न चलन होते हैं। वांचित जीन योगज DNA की पहचान। जीनित जीन का परपूशी में स्थानांतरन। इस्थानांतरित DNA को परपूशी में स्रक्षित रखना तथा उसकी संतती में इस्थानांतरित करना। पुनर योगज DNA तक्नी के साधन, प्रतिबंधन एंजाइम, नूकली एजज कहलाने वाले एंजाइमों के वर्ग बें आते हैं, ये एंजाइम DNA दूई कुंडलिनी को विशिच्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं, एक्सो नूकलीज, एंडो नूकलीज, एक्सो नूकलीज, ये एंजाइम DNA के सिरों से निकलोटाइट को अलग करते हैं, एंडो नूकलीज, ये DNA के भीतर विशिस्ट इस्थलों पर काड़ते हैं, ये एंजाइम DNA में पैलिन्ट्रोमिक नूकलियोटाइट अनुकरम के लाने व ये चार युगम का अनुक्रम है, जो पढ़ने के अभिविन्यास को सबान रखने वाले दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है. निम्न अनुक्रमों को 5 प्राइम से 3 प्राइम दिशा में या 3 प्राइम से 5 प्राइम के दिशा में पढ़ने पर दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है 5 प्राइम G A A T T C 3 प्राइम 3 प्राइम C T T A A G 5 प्रथम प्रति बंधन एंडो नुक्लेज हिंड दो था प्रति बंधन एंडो नुक्लेज एंजाइम की क्रियात्वारा पुनर योगज डियने के निर्माण में चरण कुछ जीवानों में प्रति बंधन एंजाइम प्राकृतिक रूप से पाय जाते हैं और विशाणों के वृत्थ रक्षा तंत्र के रूप में कारे करते हैं प्रति बंधन एंजाइम एक विशिष्ट इस्थल यानी पहचान इस्थल पर काड़ता है जहां निकलियो टाइट्स का एक विशिष्ट अनुक्रम पाय जाता है प्रति बंधन एंजाइम एको आरवन में निम्निक पहचान इस्थल होते हैं GAA-TTC CTTAAG इसका थै कि एको आरवन इस अनुक्रम में केवल ची और एक के बीच काटेगा चरण एक एको आरवन के लिए पहचान इस्थल युक्त DNA का एक खंड नीचे दिया गया है चरण दो एको आरवन डियने लड़ी को पहचान इस्थल पर काटता है G और A के बीच चरण तीन डियने लड़ी विखंडित हो जाती है इससे खुले निकलियोटाइट्स या चिपचिपे छोरवाले डियने खंड उत्पन होते हैं अन्य प्रतिबंधन एंजाइम उधारन के लिए हिंड दो में सीध में काटता है और बंद निकलियोटाइट वाले डियने खंड उत्पन करता है ये खंड अनासंजी स्रे कहलाते हैं चिपचिपे स्रे और अनासंजी स्रे एक अन्य डियने एंजाइम लिगेज द्वारा बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में आपस में जोड़े जा सकते हैं डियने लिगेज डियने की मरमद और प्रती कृतियन में शामिल होते हैं लिगेज का कारे बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में डियने खंडों को पुना जोड़ना है डियने खंड चार युग्म रेखन का उप्योग करके आपस में जोड़ जाते हैं DNA के एक खंड के खुले नुक्लियोटाइट्स दूसरे DNA खंड के लिए चार युक्मन द्वारा आकशित किये जाते हैं खंड एंजाइम DNA लिकेश द्वारा जुड़े होते हैं जो खंडों को उनकी शरकरा फास्वेट रिड़ पर जूड़ते हैं यदि DNA खंड अलग-अलग स्रोतों से है तो पुनर योजन DNA उत्पन होता है DNA का उत्पादन पुनर योगज DNA का उत्पादन प्रती बंधन एंजाइम एको आरवन के क्रिया के परिडाम सरूप होता है और बंधन को निमनलिकित आरेक में दर्शाया गया है एंजाइम दोनों DNA को समान आमाप पर काड़ता है उसके बाद दोनों DNA खंडों को चिपचिपे सिरों पर जोड़ा जा सकता है और इसके फलसरोप पुनर योगज DNA बनता है DNA खंड का प्रितक करण एवं विलकन DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रो फोरेसिस यानि विद्ध करण संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है विभिन आकार वाले अड़ों को सरंद्री स्पंज जैसे मैट्रिक्स में अलग करने के लिए इलेक्ट्रो फॉरेसिस में विद्ध धारा का उपयोग किया जाता है बड़े अड़ों की तुल्ला में छोटे अड़ों जेल रंद्रों से बहुत आसानी से गती करते हैं फिल शाप्र जू सैंब्रुक और बिल सागडेन ने अत्यदेक्षुद सबद्रिय घास से बने एकारोज जेल का उपयोग करके डिने एलेक्ट्रो फॉरोसिस टक्नीक विक्सित की है जेल को विदुद प्रवाहित होने वाले लवन फिलियन से भरे टैंक में डुबोया जाता है पिपेट का उपयोग करके डिने प्रतिदर्श को एकारोज जेल में बने अस्थानों में लाता जाता है डिने प्रतिदर्श रंगी हीन होते हैं लेकिन शोत करता नीले रंग की ट्रैकिंग डाई मिलाते हैं इससे प्रतिदर्शों को लाधना और जेल से होकर डिने प्रवासन को आखों दो आरा देखना आसान हो जाता है DNA रीड में सिद फास्वेट समू रणात्मक आविशित आउक्सिजन लेकर DNA अणू को पूरी तरह से रण आविशित कर देते हैं विद्धारा में रणात्मक आविशित DNA इलेक्ट्रोफोरिसिस कक्ष के धनात्मक ध्रुव की ओर चले जाते हैं DNA अणू एक रोज मेट्रिक्स के रंध्रों की रेप्टेशन रेप्टाइल जैसे सप्र की तरह की क्रियाद्वारा जेल से होकर इस्थानांत्रित होते हैं दिये गए समय में छोटे DNA खंड बड़े खंडों की तुल्ला में तेजी से गती करते हैं और अधिक दूर तक जाते हैं इस तरह DNA खंड एक एक रोज जेल में आहमाप अनुसार अलग-अलग किये जा सकते हैं मूलियांकन आईए आगे बढ़ने से पहले ये जाने कि आपने कितना सीखा सही विकल्ब को उठा कर उसके स्थन पर भरें क्लोनिक संभाहक एक DNA अणूं जो विजातिये DNA को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है जीवान कोशिका के भीतर प्रतिक्रिती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है और विजातिये DNA क्लोनिंग संभाहक के लाता है क्लोनिंग संभाहक प्रतिबंधन एंजाइमों के लिए अगले महतपून साधन है सामानने क्लोनिंग संभाहक प्लाजमिट और जीवान भुजी है एक संवाक में क्लोनिंग को आसान करने के लिए निमने विशेशताओं की आविशक्ता होती है प्रतीक्रितियन की उत्पत्ति यानी मूल यह एक अनुक्रम है जहां से प्रतीक्रितियन की शुरुवात होती है और डिने का कोई भी टुकडा जब इस अनुक्रम से जुड़ जाता है तो अगली कोशिकाओं में प्रतीक्रितियन कर सकता है वरन योग्य चिन्हक मूल ओरी के साथ संवाहक को वरन योग्य चिन्हक की भी आविशक्ता होती है जो रूपान तरजों और अरूपान तरजों की पहचान करने में सहयता करते हैं उधारन के लिए Ampicillin, Chloramphenicol, Tetra-Cyclin आदी जैसे प्रती जहविकों के प्रती प्रतिरोध क्रोडित करने वाले जीनों का वरणयोगे जिनिकों के रूप में उप्योग किया जाता है रूपांतरन ये एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक DNA खंड को परपोशी जीवानों में प्रवेश कराए जाता है क्लोनिंग संभाहक क्लोनिंग स्थल ये वेस्थल है जहां पर विजातिये DNA जुड़ता है निवेशी निश्क्रियता प्रतिजैविक प्रतिरोथी जीन का उप्योग करके पुनरयोग जोक्जों का चयन करना एक जटिल प्रक्रिया है इसलिए एक वैकल्पिक विधी विक्सित की गई है इसमें रुपान तरजों, पुनर योगजों और आप पुनर योगजों की पहचान क्रियाधार की उपस्तिती में रंग उत्पन करने की उनकी शमता की आधार पर की जाती है इसमें एक पुनर योगज DNA को एक लेक्टो साइजिस एंजाइम के अनुक्रम में प्रवेश कराये जाता है, जिसके भल सवरूप एंजाइम निश्क्रिये हो जाते हैं और इसे निवेशी निश्क्रियता कहते हैं। इसलिए इस प्रकार के जीवाणों द्वारा नीला रंग नहीं प्रदान किया जाएगा, आप उनर योगज नीला रंग प्रदान करेंगे। इस टी डिने कहलाने वाले डिने का खंड इस्थानांतरित करता है, और पौधों की कोशिकाओं को ट्यूमर अर्बुद में रुपांतरित कर देता है, और अर्बुद कोशिकाएं रोग जनक के लिए सरूरी रसाइनों का उत्पादन करती हैं। अब इस जीवानों के टी आई प्लाजमिट का उप्योग अपनी अभिरुची के जीन को अनेक पौधों में इस्थानांतरित करने के लिए किया जा सकता है। जनतों में पश्च विशाणूं परपोशी कोशिकाओं को संबंधित कोशिकाओं में रुपांतरित करने के लिए अपने डीने को परपोशी कोशिकां में इस्थानांतरित कर सकता है। इसलिए पश्च विशाणूं का एक समवाहक की रूप में उप्योग किया जाता है। यदि हानेकारक डीने को अभिरुची के जीन द्वारा बदला जा सकता है। सक्षम आति थे यानि पुनर योगज डीने के साथ रुपांतरण हे तू। डीने जल रागी अड़ों होते हैं। इसलिए इसे कोशिका जिल्ली से होकर गुजारने के लिए कोशिका को केल्शियम जैसे दूई संयोजन धनायन की विशिष्ट सांदरता के साथ संसाधित किया जाता है। ऐसी कोशिकाओं को पहले पुनर योगज डीने के साथ बर्फ पर रखा जाता है। तब पुनर योगिज DNA को उन कोशिकाओं में बल पूर्वक प्रवेश कराया जाता है, इसके बाद उन्हें थोड़े समय के लिए 42 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है और पुना इसे वापस बर्फ पर रखा जाता है। विजातिये DNA को प्रवेश कराने की अन्य विदिया सूख्ष्म अंतक्षिपन और बायोलिस्टिक या जीनकन है। पुनर योगज के प्राक्रम पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं जैसे अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रतक्करण DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रवाह संसाधन अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्तथक करन प्रती बंधन एंजाइम की क्रिया के लिए DNA को शुद्ध रूप में प्राप्त किया जाहिए ये लाइसोजाइम, सेलिलुएज, काइटिनेज जैसे एंजाइमों से जीवाणों कोशिकाओं को संसाधित करके किया जाता है DNA हिस्टोन, प्रोटीन और RNA के साथ गुंधे रहते हैं RNA को रिबान यूकलेज से उपचारित करके जबकी प्रोटीन को प्रोटी एस से उपचारित करके अलग किया जाता है अन्ने अनुवन को उचिद उपचार द्वारा अलग किया जाता है और अनन्त गुत्वा दुरुद्ध शीतित एथेनॉल मिलाने से शोधित DNA अवक्षेपित हो जाता है DNA को विशिष्ट स्थलों पर काटना शोधित अड़ों को इस्टतम परिस्थितियों में रखने पर प्रती बंधन एंजाइम का उप्योग किया जाता है प्रती बंधन एंजाइम की वृत्धी जाचने के लिए पाचन एक अरोज जेल इलेक्ट्रो फॉरेसिस का उप्योग किया जाता है पुनर योकज डियेने तैयार करने के लिए सुरोत डियेने से काटा गया अभिरुची का जीन तथा खाली जगह के साथ कटे हुए समवाह को मिश्रित किया जाता है और लिकेज मिलाया जाता है पुनर योकज डियेने प्रोध्योग की के प्रक्रम PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पॉलिम्रेज श्रिंखला अभिक्रिया यानी PCR विशिष्ट डियेने अनुक्रमों का घातां की प्रवर्थन प्रतान करती है PCR के लिए आवशक है DNA टेंपलेट कोई भी स्रोत जिसमें एक या अधिक लक्षित डियेने अड़ू होते हैं प्रवर्थित किये जाते हैं उप्क्रमक समान जी ब्लसी सामगरी के साथ साथ लगभग 10-18 निकलियोटाइट के रसाइनिक संशलेशित अल्प निकलोटाइट का युग्म उपक्रमकों के रूप में कारे करता है जो एक दूसरे के प्रती सीधे DNA संशलेशित करते हैं एंजाइम सामान रूप से उप्योग किये जाने वाले दो एंजाइम हैं टैक पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज ये 95 डिग्री सेल्सियस पर 1-2 मिनट तक बचे रह सकते हैं इस तकनीक में 3-4 रण शामिल हैं 1. विक्रिती करण लक्षित DNA का गलन दूई लड़िये DNA से इसकी पूरक लड़ियों को प्रतक करने के लिए उच्च तापमान यानी 15 सिकन के लिए 95 डिग्री सेल्सियस का उप्योग करके इसे विक्रित किया जाता है DNA संचलेशन के लिए प्रतेक प्रतक एक लड़िये DNA टेंफलेट के रूप में कारी करता है 2. उपक्रामक तापनुशीलन विक्रित DNA लड़ियों के लिए दो अल्प निकलियोटाइड उपक्रामों को का तापनुशीलन अतरिक्त उपक्रामक मिलाकर और 60 सेकंड के लिए लगभग 68 डिग्री सेल्सियस तापमान कम करके किया जा सकता है उपक्रामक हाइडोजन बंध बनाते हैं जो DNA अनुक्रम के दोनों सिरों पर DNA का तापनुशीलन करता है 3. उपक्रामकों का विस्तार बहुलकी करण DNA पॉलिमरेज उपक्रामकों को बढ़ाने के लिए उपक्रामक की बहुली की करण प्रक्रिया की शिरुवात करता है उप्योग की जाने वाले दो एंजाइम टेक, पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज है पुनर्योगज DNA प्रद्योगी की के प्राक्रम परपोशी कोशिका या जीव में पुनर्योगज DNA का निवेशन यदि पुनर्योगज DNA को जिसमें प्रती जैविक एंपिसलीन प्रतिरोधी जीन इस्थित होता है इक उलाई कोशिकाओं में इस्थानांत रिद किया जाता है तो परपोशी कोशिका एंपिसलीन प्रतिरोधी कोशिकाओं में रुपांत रिद हो जाती है इस इस्तिती में M.P.C.L.N. प्रतिरोधी जीन वरण योग के चिनहक कहलाता है। बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना विजातिये DNA जीन अभिव्यक्ति द्वारा वांशित प्रोटीन उत्पादने करने के लिए प्राया गुनित हो जाता है। जब प्रोटीन कुठ लेखन जीन किसी विशमचात पर पोशी में अभिव्यक्त होता है तो इसे पुनर योगज प्रोटीन कहते हैं। अधिक मात्रा में उत्पादों को उत्पन करने के लिए 100-1000 लीटर आयतन वाले बायो रियक्टर का उप्योग किया जाता है। बायो रियक्टर वृध्धी परस्थितियों यानि तापान, पीच, क्रियाधार, लवन, विटामिन, ऑक्सीजन का उप्योग करके वांचित उत्पाद प्राप्त करने के लिए अनुकूल तम परिस्थितियां प्रदान करता है। प्राया विलोडन प्रकार के बायो रियक्टर का उप्योग किया जाता है जो समानिता बेलनाकार होते हैं या जिनके आधार घुमावदार होते हैं। विलोडग बायो रियक्टर में आक्सीजन उपलवधता वा उसके मिश्रण का काम करते हैं। विकल्पता हवा पुलबले के रूप में बायो रियक्टर में भेजी जा सकती है। एक बायो रियक्टर में निम्न घटक होते हैं। एक प्रक्षोभग तंत्र, ऑक्सीजन प्रदाय तंत्र, जाग नियंत्रन तंत्र, तापक्रम नियंत्रन तंत्र, पीच नियंत्रन तंत्र और प्रतिचयन प्रद्वार। पुनर-योगज DNA प्रद्योकिकी के प्राक्रम अनुप्रवाह संसाधन इसमें प्रथक्करन वाश्योधन शामिल है इसे सामवहिक रूप से अनुप्रवाह संसाधन कहते हैं औशदी के मामले में ऐसे संरूपन को चुकिस्सीय परीक्षन से गुजारते हैं अनुप्रवाह संसाधन प्रतेक उत्पात के लिए भिन भिन होता है क्या आप जानते हैं? आनुवन्शिक रोगों से नवजाद शिश्यों की वृत्यों के बारे में पहले से डॉक्टरों को ये पता चल जाता है किस के लिए कौन दोशी है अब वैग्यानिकों ने नियमित चिकिसा दिखभाल के लिए जीन मैपिंग के करीब पहुँचकर एक सब्ता के बजाए कुछी दिनों में उन शिश्यों के डियने के कुछ लेखन का एक तरीका खोज लिया है सिर्फ पचास घंटों में हम नवजाश शिश्यों के जीनों का विकोडन और व्याख्या कर सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में तोहराएं जयव प्रोध्दुकी की एक तक्नीक है जिसमे अत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए या विशिस्ट उपयोग हे तो सूख्ष्मचीवों का विकास करने के लिए जीवों का उपयोग किया जाता है संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए अनुवन्शिक इंजिनिरिंग द्वारा पौनर योगज डिने विक्सित किया जा सकता है जब विजाती ये डिने प्रतिक्रिती के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में डिने प्रतिक्रिती वागुनित हो सकते हैं ये डिने क्लोनिंग कहलाता है प्रति जैविक प्रति रोधी जीन एकोलाई में प्रतिकृती बना सकते हैं और बहु प्रतियां बनती हैं ये जीन क्लोनिंग कहलाता है प्रति बंधन एंजाइम डीने दुई कुंडलिनी को विशिष्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं पुनर योगज टीने प्रति बंधन एंजाइम एको आरवन और बंधन की क्रियाद्वारा उत्पन्ने किये जा सकते हैं डीने खंडों को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानि वेदुद कन संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है एक डीने अनु जो विजातिये डीने को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है जीवानों कोशिका के भीतर प्रतिकृती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है और विजातिये डीने क्लोनिंग सवहग गहलाता है पुनर योगज DNA तकनीक में अनेक चरण शामिल होते हैं अनुवंशिक पदार्थ यानी DNA का प्रथक करण DNA को विशिस्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशी कोश का जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रव संसाधन